क्या नाम है सराप जैकी संदासभग जी जाज जरा रियाणा संतरामपाल जी के विशे में क्या कहना चाहोगे सर जी संतरामपाल जी माराज के विशे में मैं क्या कहना चाहोगे मैं एक बहुत बुरा इनसान था जो मैं आरिये समाजियों के बैकावे में आकर गुरु जी को बहुत अच्छा बुरा बोलता था और जो 2013 में जो कांड हुआ था बरवाडा करोथा कांड जो हुआ था 2013 में मैं जो है अपने गाउं से हम पूरे गाउं के लोग इखटा हुआ है और डोल बजा बजा के गाउं इखटा किया था कि बहुए चलो रामपाल का लठ मार कावांगे बहुए वो जो है और मैं भी बगजी जो समाज से सुनता था आरिये समाजियों से पर्चे भी बाटते थे उन्हें चुनता था भी वहां पर बहुत गलत काम होता है वहां पर मतलब जो है बहन बेटियों को भी गलत तरिके से यूज किया जाता है तो मैं सोचा सर जी मगा भी यह तो एक बुराई है हमारे अरिया में इसको मिटाना चाहिए देखो बगजी मैं अपनी ओर से अपनी ओर से ठीक था कि यहां पर इतना गलत काम जो हो रहा है तो समाज का साथ देना जुरूरी है और यह बुराई यहां से खतम करनी है तो जी मैं हम वहाँ से चले गाउं से पूरा गाउं डोल बजाता हुआ चला और हम सब से आगे थे और डिकल में से यह भी बोलते जा रहे थे जब रोड के उपर से जा रहे थे और तो और तो और ते निकल निकल के आ रही थी देखने के लिए क्या हो रहा क्या हो रहा तो अकिकत में यह बोल रहे थे कि अपने काम ना समाल लियो हमारा नहीं पता कि हम वापसी आओं के नही रेते हों मतलब मरने के लिए त्यार थे बिलकुल जान देने के लिए तयार के यहां से रामपाल को उटाना है चाये जान जाओ चाये कुछ भी ओ तो श्सक्राइब जा लिए जब कुछ डिगल वासी भी हमारे साथ हो लिए जथे में चलो भी जब बरानाय पूरा उठका आगा तुम पीछे क्यों रहो तो उधर से गोच्छी गाओं के उठका आगे तो बगजी हम जैसे ही टूल टेक्स पार किया तो मिल्ट्री इतनी ज्यादा खड़ी थे कि हम वहाँ पर जा नहीं पाए तो खेतों में चले गए खेतों में पूरा दिन बुखे पैसे बैठे रहे आला कि हमने किसी का आथ नहीं लगाने पाए किसी पगत का है हमने कुछ किया नहीं दूर से ही बोल रहे थे कि नास कर देंगे ऐसे कर देंगे और बगतों को देख भी रहे थे हम दूर से कभी आत जोड़ते आ रहे हैं और बई बसों में बैठ रहे हैं फिर भी सोचे एर ठीक है जो कुछ हो गया होगा अपना साम को आपसी आने लगे तो हमारे गाउं का यह हमारे पड़ोस का यह बगत था तो वो लीगलब स्टैंड पर मिल गया मैं थोड़ा पीछे रहे रहा था जो हमारे साथ थे बंदे हमारे बिल्कुल रिलेटिव जो साथ में गई हुए थे उन्हें उसको पीट दिया यह रांपाल का चेला था गया एक मारो इसका मारो तो पीट दिया बगजी अलागी वो बह आपने गाओं काई है तो अब जी फिर मनने दोजार चोदा में गोर्ड गाओं में पुस्तक शिवा हो रही थी है 2013 की बात साय थी 2013 गोर्ण गाव में पुस्तक से ओर रही थी तो ग्यान गंगा पुस्तक लेकर गुम रहे थे बगत जी मना सोचा भी ले ले दस अरपी कीता है कितनी मोटी किताब देन लाग रहे मना बगत जी वहान का उसका एक पेज पढ़ यहां मना बहुत अची लगी मगा की आश काई था कंगड पर्ण थी और टी बीवी तब लए ग्हा था तब तक नीज था तो मने चैनल भंदर धाः खाटे खाटे चानल बदलते बदलते मेरे मामा का लटका भी मेरे साथ बेठक हूआ था संधीब ना में उसका है चैनल सबदलते बदलते गुरुोजी तो मन कि अगदम से गाली दी मगार यह रामपाल मारे गरना की था गया मगा राकस मगा बाई टीव फोड़ना पड़ेगा मगा के यह डीस पड़वानी पड़ेगी दूसरी लगवानी पड़ेगी मागलत नंबर मिल गवाई तो बगजी मेरे मन माय परमातमाने परेणा करी अंदर मत जाए कि भी सुनते ले दुनियान के उकर बगा रहा है वे कोई तो बात हो गी इतनी दुनियान बगा रहा है तो चुनकर देख ले धर बगजी फिर वह उस दिन वह साथ चारीश पर आता था जैन्ब सट संग आट चारीश तक तो मैं लगवग्षा दे आठ बजे देखन को दारण कि यह मनुश्य में दूसित करम करने वाले मूड गवार लोग होते हैं और मनना नो साला नुमान का बरती रहते हो लिए बगजी और कावड भी लिया मैं तीन कावड भी लेका डाक कावड तो मेरे बगजी एक दा मचंबा हुआ हुआ मैं यार या के बात बरत करना अब भी मना मगा गीता में लेकर रखा फिर गुरु जी ने साथ ही यह बोल दिया कि भी सारा समाज सिक्सित है पड़ा लिखा है तो मिंबरा मनों का आज तक तुम्हें किसी ने गीता दिखाई ने रही है उसका सारा ले लेकर तुम्हें गल्थ पाट पड़ा रहे हैं वह म आज किस टाइम पाया हुचा चल आगाया जब मनों सूच आठ बजी आया होगा भी तो बगजी मागले दिन फेरु शी टाइम पर खाना खाना हुआ मना बगजी फेरु आगले दिन सवाठ बजे ही चला फिर तीसरे दन और सुनन लागा मेरी मां बोली रंपाल बनागा कि मा माहा इसा है बुरा इन्सान भी कुछ न कुछ सीख दे JER疑ा हaguya अपने आपको बुरा तप तक नहीं मानना था हमाँ आपने आपके बहbé अप आच्छा समझ रहे है था है तो यह समझया भी अच्छे इंसान के कुणों हो है बुरे से भी कुछ न कुछ शीक ले तो हमें वो सकता है इसाइब कुछ शीखने को मिल जाए तो बगजी मने एक अपता सत्संग सुना गुरुजी का सत्संग सुना मने परमान देखे गीता देखी परमातमा ने चारो वेद सब कुछ उठा उठा के दिखा दिया मने बगजी माता टेक दिया चरना मैं गुरु जी आते तु मेरा बगवान और मैं तरह बालक दरती दर्शे उदर हो जागी मैं अब डग मगनी हूँ अच्छा एक कुछ भी हो तो बगजी मैंने दस महिने तक सत्संग शुना गुरु जी का दस महिने के बाद सक्भण की मनरदास लगा या सरम में परमातमा निकालने का टाइम दो उसी दोरान मेरे को गुरु जी ने एक प्राइविट नोकरी भी दिलवा दी थी और आज सरकारी साइद कम पड़ जाएगी उसके बराबर परमातमा ने उसे नोकरीब लगा हुए तब स है तो बगजी बताया आप अरिस्माजी थे कटार समाजी थे आपने करों था चार्व पर करमन करने भी गए थे फिर ऐसा क्या आपको बैका आया गया था अजबी लोग भिरमेत हैं तो किन बातों को लेके बिरमेत हैं संतरॉम पाल जी के लिके बगजी देखो हमारे एरिया कुष तो खाया न है बैस को डालदिया वैस बागी तो बजम भी इस टेक तक भी गया मैंना you म में इसकी जा वह सुना है भी डीगम की बाजी है वह आसे पूछा तो कोई करे रहा ब्राहने के बागी थी वहहीं करोथागी भागी थी तो भी वह ऐसा इनसान तो मस्हूर हो जाता है जिसकी भाजी है उसे भी बोलते हैं इसकी भागी लेकिन अबना आद्मी आज तक इसा कोई नहीं मिला के उसकी बैस भागी है ठीक है मैंने तब से विचार लगा अधी ठीक है यह समाज दुनिया भ हमंगल सूतर मिले औरतों के अर्ये मिला रही है वो मिला मतलब बहुत अच्छे से अच्छा इनसान अगर उस बात को सुन ले ना तो वो भी उनके बैकावे में आये हुआ ही था लेकिन बगजी मैंने जब तह तक गया ग्यान सुना बगवान का जब फरमातमा ने दिया की और म मेरी एकदम स्याख खुल गी मगा यार कल तो दिल्ली का चक्कर है गाड़ी लेकर जानी है सुबह सुबह और मगा दो पार को दो तीन बजे आ जागा और बरवाड़ा दूर है यहां से कैसे जा जाए तो परमातमा ने वो भी मेरी समश्याल की शाम को पांच बजे मेरे पास एक जानी है तो परमतमा ने दया कि बन नाम लेने के लिए गुरू जी को मने बता आया गूरू जी मैं ऐसा हूं ऐसा था नाम ले और परमातमा की दया से मोच कर तेरह कोई कुछ को नहीं कर सकता